सोलन के नगाली में दो गाड़ियों की आमने सामने टक्कर हो गई। गनीमत ये रही कि इस घटना में किसी को भी गंभीर चोटें नहीं आई हैं, लेकिन घटना में टेंपू ट्रेवलर में सवार दो युवकों को हल्की चोटें आई हैं। दोनों युवकों को अस्पताल में इलाज करवाया जा रहा है। पुलिस ने इस घटना पर मामला दर्ज कर आगामी कार्रवाई अमल में लाई जा रही है। अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक डॉक्टर शिव कुमार शर्मा ने बताया कि कार और टेम्पो ट्रेवलर की आमने सामने टक्कर हुई है, जिसके चलते दो युवक घायल हुए हैं। फिलहाल पुलिस मौके का मुआयना कर रही है और ये जानने का प्रयास किया जा रहा है कि आखिर इस दुर्घटना की असली वजह क्या थी।
मॉर्निंग में लगभग टेन थर्टी के आसपास हमें सपरून चौकी में सूचना प्राप्त हुई थी कि दो गाड़ियाँ नगाली के आसपास टकराई हैं। इनमें से एक ब्रेजा गाड़ी है और दूसरा छोटा जो टेंपो टाइप होता है वो है। इसमें कुछ व्यक्तियों को चोटें लगी हैं जो टेंपो में ट्रैवल कर रहे थे। इनको फिलहाल फर्स्ट एड के लिए हॉस्पिटल ले जाया गया है। फर्दर हमारा आईओ वहाँ पे स्पॉट पे है और हॉस्पिटल में भी एक व्यक्ति को भेजा गया है। फर्दर इन्वेस्टिगेशन इसमें चल रही है।